Hello everyone, welcome back to sscmathon. NumberSystem का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सीरीज चल रही है। कब आया था? SSC CGL 10 जून 2019 में आया था। तो चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ question. If a 11 digit number 5y5884805x6 is divisible by 72 दिया हुआ है, where x equals to y, then the value of root under xy। तो हमें क्या निकालना है? X का वैल्यू y दिया हुआ है तो रूट अंडर एक्स वाई के जगह पे हम लोग x या फिर y निकाल सकते हैं। किस तरीके से? रूट के अंदर x के जगह पे y बिठा दो या फिर y के जगह पे x बिठाओ, x स्क्वायर आएगा तो वैल्यू बाहर क्या आ जाएगा सर? X आ जाएगा। ठीक है, हमें x निकालना है या फिर y निकालना है। देखो अगर हम लोग 72 से किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं, कौन सा नंबर दिया है सर? Five Y five eight eight four eight zero five एक सिक्स। तो बताओ यहाँ से आपको क्या मिलेगा कि 72 से आप डिवाइड करते हो तो सर दो से दो फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा, एक 8 से दूसरा 9 से। ठीक है, हम लोग 9 से डिवाइड करते हो तो क्या होता है sir? Sum of the alpha, sum of the digits should be divisible by 9। 9 से डिविजिबल होना चाहिए। इन डिजिट का सम निकालोगे तो ये 9 से डिविजिबल होना चाहिए। ठीक है, उसका पहले हम लोग 8 से अगर डिविजिबिलिटी चेक करते हो तो तीन लास्ट का वाला तीन नंबर हमें डिवाइड हो जाना चाहिए, किससे? 8 से। ठीक है, अब देखो मज़ा कैसे आ जाएगा क्वेश्चन का। देखो यहाँ से हो जाएगा। देखो हम लोग एक काम करते हैं, फाइव एक सिक्स को डिवाइड करते हैं 8 से, तो 8 से कितना होता है सर? सर आठ सात छप्पन कर लो। ठीक है, क्या डिवाइड हो रहा है? नहीं पता है। एक्स का वैल्यू 1 ले लो। ठीक है, 1 मतलब एक और बढ़ा दो, एक्स का वैल्यू जैसे ही 7 ले लोगे तो 8 से यहाँ से क्या बचेगा सर? 1 और 6, आठ दूनी सोलह। हमने क्या किया, हमने सोचा कि एक्स का वैल्यू 7 है, उसके नीचे चल जाओ, एक्स का वैल्यू 6 ले लो। क्या पाँच सौ छाछठ, फाइव सिक्सटी सिक्स डिविजिबल है सर? आठ सात छप्पन नहीं डिविजिबल है। देखो 5 ले लो तो क्या होता है सर? आठ से आठ सात छप्पन होता है, आठ छः अड़तालीस। ठीक है, तो यहाँ पे कितना हो रहा है सर? 8 है, तो यहाँ पे आठ सात छप्पन, तो सॉरी आठ सात पंद्रह, तो सेवेंटी सिक्स होता है, तो आठ नौ बहत्तर नहीं होगा। चलो इसको 4 ले लेते हैं, देख लो सर 8 से कितना हो जाएगा सर? आठ आठ चौ, आपके आठ सात छप्पन कर लो या फिर आठ छः अड़तालीस ही कर लो, ऐसा ही रखो। तो यहाँ से कितना हो रहा है सर? ये छः हो रहा है, छाछठ नहीं होगा। इसको अगर 3 करते हो तो ये कितना हो जाएगा सर? ये 56 होगा सर, आठ सात छप्पन ये हो सकता है। ठीक है, देखो हम लोगों के पास दो वैल्यू आ चुका है एक्स का, एक्स का एक वैल्यू 7 है, दूसरा एक्स का वैल्यू 3 है। ठीक है, ध्यानपूर्वक सुनना, एक्स और वाई के वैल्यू सेम है। अगर हम लोग देखो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमारे पास दो वैल्यू आ चुका है। देखो दोनों, दोनों ही आंसर में 3 भी है 7 भी है। हमें क्या करना है अब डिसाइड करते हैं। देखो ये नंबर आठ, आठ से तो डिविजिबल था, साथ में 9 से भी था। 72 का क्या फैक्टर है? एक है 8 और दूसरा है 9, आठ नौ बहत्तर होता है। तो 9 से डिविजिबिलिटी यही कहता है कि अगर आप नंबर के डिजिट्स को जोड़ोगे, मतलब 5 जोड़ वाई जोड़ पाँच जोड़ आठ प्लस एट प्लस चार प्लस आठ प्लस शून्य प्लस पाँच प्लस एक्स प्लस सिक्स, इसके वैल्यू को अगर नौ से डिवाइड करते हो तो कम्प्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। पहली बात हम लोग नौ को हटाते हैं तो पाँच चार नौ है, इधर पाँच पाँच दस है, दस आठ अठारह है, ये भी डिविजिबल है। आठ छः चौदह, आठ आठ सोलह, सोलह और छः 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 बारह, बाईस, ठीक है, बाईस plus x plus y upon नौ, नौ दूनी अठारह, और क्या बच रहा है सर, अठारह से आठ चार बारह, ठीक है, four plus x plus y बच रहा है। इसको किससे डिविजिबल होना चाहिए सर, नौ से। इसको एक काम कर लेते हैं, फोर प्लस टू एक्स कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पास एक्स इक्वल्स टू वाई है। अब देखो फोर प्लस टू एक्स का मतलब सर फोर प्लस सात दूनी चौदह करो, सात बिठाते हैं तो क्या होता है, सात दूनी चौदह, चौदह चार अठारह, नौ से डिविजिबल होते हैं। उसके बाद फोर प्लस तीन दूनी छः, छः चार दस, नौ से डिविजिबल नहीं होता है, तो तीन वैल्यू नहीं लेंगे हम लोग, सात वाला वैल्यू ले लेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन जितना लंबा लग रहा है उतना लंबा नहीं है, ये धीरे धीरे हम लोग स्लोली स्लोली सीखेंगे इस क्वेश्चन को। अगर आप प्लेलिस्ट चेक करोगे तो इस क्वेश्चन के जैसे बहुत सारा क्वेश्चन आपको मिलेगा। हम लोग धीमे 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 करते करते पूरा का पूरा ये NumberSystem का जितना तरकीब वाला क्वेश्चन है हम लोग सारे के सारे सीख जाएंगे। हमने ये क्वेश्चंस आपको प्लेलिस्ट में दे दिया है, फटाफट से जाओ जाके चेक कर लेना है। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.